ये कल की ली हुई सब्ज़ी है, आलू, प्याज और उसने ना इसमें हरी मिर्च भी डाली हुई है। अभी सुबह के बजे हैं सात और देखिए वंश उठ जाता है। तो मैंने इसको काम दिया हुआ है भाई, झाड़ू लगा और देखिए झाड़ू लगा रहा है, बड़ी ईमानदारी से काम कर रहा है। और देखिए इसने ना कूड़ा भी साफ़ किया हुआ है और इकट्ठा करके रखा हुआ है। मैंने बोला था ना आपको कल कि बच्चों को ना काम में लगाना पड़ता है, नहीं तो ये ना उल्टी शरारतें करते हैं या फिर कुछ कुछ हर कुछ नुकसान करेंगे, कुछ ना कुछ, क्योंकि बच्चों में इतना ज़्यादा दिमाग नहीं होता। तो आज की वीडियो आप सभी लोगों ने लाइक करनी है और वो लाइक करनी है मेरे वंशु के लिए। बोल दे वंशु, लाइक कर देना मेरी वीडियो को।
लाइक कर देनी मेरी वीडियो को।
शाबाश, दे ही देना तो सुन सारे, दे ही देंगा ना, हाँ देते शाबाश। मैंने चेतन को भी लगाया हुआ है काम पे, ये देखिए पता नहीं कैमरे को क्या हो गया है, थोड़ा थोड़ा ना ये फ्लैश मारने लगा हुआ है। ये काट रहा है पालक, वहाँ तसले में रखा हुआ है इसने जो कूड़ा निकला पालक साफ करके, और बाल्टी में रखा हुआ है इसने धोया हुआ पालक, और ये काट रहा है। और मैं ना चपाती बना रही हूँ, ये देखिए मैंने जो है ना चपाती बनाना स्टार्ट की है और सबको मैंने एक एक काम दिया हुआ है और मैं चपाती बना रही हूँ। तो फटाफट से बना लेते हैं, तब तक मैं चपाती बनाऊंगी ना तब तक चेतन जो है ये साग काट देगा। और आज बनेगी हमारे पालक की सब्जी और साथ में बनेंगे फुलके, यानी कि चपाती। हमारे गांव की भाषा में फुलके बोलते हैं और कहाँ कहाँ पे फुलके बोलते हैं मुझे आप लोग ज़रूर बताना कमेंट करके। जा रहा है अब घास के लिए, दराटी पैनी कर रहा था ना, ये देखिए कहाँ फेंक दिया उसने और रेती भी और कूड़ा जैसे का जैसा। ये ये देखिए ये सारी जो सफाई करने का जिम्मेवारी है ना ये मेरी है। ये दोनों चले गए घासने के लिए। और जो कटी हुई साग है ना उसको रख गया यहाँ पे, ये मैंने बनाना है पर मेरे अभी ना चपाती बनाने को है। ये देखिए पाँच छः फुलके बचे हुए, इनको बना लेती हूँ जल्दी जल्दी। तो रोटियाँ हमारी बन गई और ये रही हमारी परात और चकला बेलना, इसको भी बाद में धोएंगे, सब कुछ बाद में धोएंगे और लास्ट में करूँगी रसोई की सफाई। पर उससे पहले ना मैं बना लेती हूँ साग, पालक का साग बनाऊंगी। और बर्तन मेरे पास ना बहुत सारे हो गए भाई जूठे। और ये जो प्याज है ना ये मैंने वंशु से छिलाया था, काट के दिया उसको कि छील इसको। तो ऐसे ऐसे काम ना मेरे बच्चे कर जाते हैं, छोटे मोटे काम। ये पालक की भुर्जी और क्या करना आजकल हमारे खेतों में ना, ये देखिए कहीं ना काटने के लिए प्याज रह गया। मेरे जल्दबाजी के काम ना कभी भी ढंग से नहीं होते। खेतों में पहले ना आजकल भर भर के सरसों हुआ करती थी, पर क्या करना भाई सूखे की तो सूखे ने इस इस वक्त ना हमारे को बहुत रुलाया है। पीछे जब बरसात हुई तब रुलाया, और अब जो है ना बिना बारिश के रुला रहा है, और पहले बारिश हो रही थी तब रुला रहा था। तो भगवान भी पता नहीं क्या करने पे तुला हुआ है। इसको भून लेते हैं थोड़ा सा।
और नमक और हल्दी भी यहीं डाल देते हैं। इसको अच्छी तरह से पका लेते हैं और चूल्हे पे चाहे कुछ भी बने, चाहे उसमें मसाले भी नहीं हो ना, तभी वो टेस्ट उसका बड़ा ही अच्छा आता है, क्योंकि ये जो ना आग जलती है ना, इस चूल्हे के ऊपर जो भी खाना बनता है वो बड़ा स्वादिष्ट खाना बनता है। तो पहले ही मैंने मोटी मोटी लकड़ियाँ लगा करके रखी है, पर धुआँ लगता है, बस कुछ तो सहना पड़ता है ना। बन गई पालक की भुर्जी। धुआँ उठ रहा है ना, दिख नहीं रही है साफ साफ। और आग अब ज़्यादा नहीं चलाऊंगी, ये खुद हो भी जाएगी। और यहाँ पे देखिए मैंने पूरी रसोई की जो है ना वो सफाई कर दी है, ये देखिए। और बर्तन धो करके वहाँ रख दिए। अब माता जी उठेंगे ना तो समेट ही देंगे, बस इतनी सी उम्मीद है। और मैं जा रही हूँ बाहर, पशुओं को बांधना है।
अच्छा, आज ना ब्लॉग की शुरुआत भी नहीं हुई है। जय माता दी आप सभी को। और आप सभी लोग कैसे हैं मुझे ज़रूर बताना अपना हाल कमेंट करके। और आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो इतना सारा प्यार देते हैं आप लोग मुझे। सच्ची में आप लोगों ने मेरी एक नई पहचान बनाई है, उसके लिए आपका शुक्रिया। और आधे जो है ना पशु मैंने यहाँ पे बांध दिए और आधे पशु मेरे अभी बांधने को है। और बकरियों को मैंने दिया है, जो सुबह सुबह इनको राशन देते हैं ना खाने को, वो दिया है। अब पत्तियाँ तो इनको इसके बाद में मिलेगी। और देखिए इसने आज कंबल का क्या कर दिया हुआ है। और बड़े दिनों से सोच रही हूँ मैं ना कि मुझे ना धोना है ये कंबल, पर मैं इसको नहीं धो रही हूँ क्योंकि धूप नहीं लग रही है ना सही ढंग से। देखिए कितनी धुंधली धुंधली बस थोड़ी देर आ रही है। और अगर इसको मैंने धोया ना तो ये सूखेगा नहीं कई दिन, फिर मुश्किल हो जाएगी, इसको दिक्कत हो जाएगी। तो सोच रही हूँ कि अभी ठीक है, ये मैला ही ठीक है इसके लिए, पर कम से कम ये ठंड से तो बची रहेगी। और यहाँ पे मैंने परे घास रखी हुई है ना कल की, तो मैं वो लाने जा रही हूँ, मुझे देना है पशुओं को। बाकी हरा तो फिर आने के बाद। और माता जी जा रहे हैं आप पानी लेकर के। अभी ना वंशु उठा था तो वो सुबह सुबह ही चला जाता है, फिर उससे ना वो अच्छे से नहीं करता टॉयलेट की सफाई, लेटरिन की सफाई अच्छे से नहीं करता, फिर अजीब जैसा लगता है ना, पूरा दिन दरवाज़ा खुला रहता है इसका, तो ऐसे ही इधर उधर धब्बे पड़े रहे, अच्छा नहीं लगता। भाई बच्चे हैं, बच्चे अभी पूरी तरह से उसके साफ़ नहीं होता, सफाई नहीं होती। तो माता जी सबसे पहले उठते हैं ना तो यही काम करते हैं। और सुबह 5 बजे से 8 बजे तक ऐसी होती है मेरी दिनचर्या।
तो बाहर किया ना, और मैं बोल रही थी आपको कि वंशु झाड़ू दे रहा है, तो उसने ना मतलब आधा ना कूड़ा वहीं रखा हुआ था उसको भी उठा लिया और पशु बाहर बांधे। तो अब जो है मेरा घर का सारा काम कंप्लीट हो गया सिवा एक गोबर उठाने के। और चेतन और वंशु चले गए हैं मेरे घासनी में, तो मुझे सबसे पहले ना वहाँ जाना पड़ पड़ेगा। और अभी अभी मुझे ना कॉल आई पतिदेव जी की कि
गेस्ट आ रहे हैं तो गेस्ट को मैं बाद में अटेंड करूँगी, पहले मैं घासनी में जा लेती हूँ क्योंकि मेरे ना बच्चे नीचे अकेले घासनी में और साग भी मेरी बन गई है, पर अब मुझे ना कुछ सब्जी, थोड़ी सब्जी और बनानी पड़ेगी। तो पहले घासनी में जा लेती हूँ फटाफट से और फ़ोन को लगा देते हैं चार्जिंग में, क्योंकि अगर इसको ले जाऊँगी ना साथ में तो चार्जिंग नहीं होगी, मेरे फ़ोन में रह जाएगी चार्जिंग करने को। तो पहले मैं जा लेती हूँ फटाफट से घासनी में। बड़ी घास को और पानी आया है, टांकी मेरी खाली है, टांकी में रख दिया है और मैंने हरी घास लानी है। चेतन ने जो है ना वो सूखी घास काट ली होगी और साथ में वंशु भी है, तो देखते हैं उनकी हरकतबाजी क्या क्या किया होगा उन्होंने। चलते हैं नीचे को, जाना तो आसान है भाई, पर जब ऊपर को चढ़ते हैं ना तो बड़ी भारी लगती है, बोझा लाना सिर पे उठा करके नहीं लाया जाता। और ये देखिए घर हमारा ऊपर, तो अभी मैंने चलना स्टार्ट किया है और सुबह सुबह धुंध पड़ी होती है ना तो ठंडी होती है। आज मेरे को नौ बज गए घर पे ही। तो देखिए मैंने चलना स्टार्ट किया ना घास को, और ये महारानी जो है मेरे साथे साथे हैं, साथ साथ में चल पड़ी। तू कहाँ जा रही है हैं? ये ना हमारे साथ बिना मतलब से जो है ना वो रिश्ता निभाते हैं, है ना, बेजुबान है पर बड़े समझदार है। और मेरे को ना इनके पीछे बड़ी गालियाँ देते हैं भाई। इसको किसी ने छोड़ा था हमारे घर के पास, छोटा सा बच्चा था, शायद मैंने दिखाया भी था आपको, है ना। चल मैं कुछ नहीं करती हूँ इनको, बस सामने आ जाते हैं तो दूध के टाइम आते हैं दूध दे देती हूँ, रोटी के टाइम आते हैं तो रोटी दे देती हूँ। फिर भी लोग गालियाँ देते हैं, बोलते हैं ये बिल्लियाँ ना चोरी करती है, मनहूस होती है। भाई ये मनहूस होती होगी, ये इनकी करनी है ना, इनको भी तो भगवान ने एक जीव डाला हुआ है इनके अंदर, है ना। ये चल पड़ी मेरे साथ में, और इसका जो बेटा है ना वो पक्का चेतन और वंशु के साथ गया होना। और ये देखिए यहाँ से ना सुबह सुबह बस कुछ नहीं दिखता, धुंध पड़ी होती, कोहरा छाया होता है, भगवान पता नहीं कब जैसे बारिश होनी। मैं पहुंची हूँ टावर के पास, यहाँ पे इस साइड को तो दिखेगा, ये देखिए, ये देखिए वो सूखा सूखा ये सारा पड़ा हुआ, चील के पेड़ है हरे, बाकी तो सारी धरती जो है ना सूखी हो चुकी है। जो ब्यूल घास है ना हमारा, उसकी पत्तियाँ भी झड़ने लगी है। तो मैंने जाना है यहाँ से नीचे, और चेतन और वंशु वहाँ नीचे होने गई।
चल तब चल। काटनी में घास काट रहे हैं। वंशु तो नहीं काट रहा है ना, ये तो इसके साथ ऐसे ही जाता है चेतन के साथ। पर <clears throat> ये देखिए ये ढोरा है, ये देखिए ये चेतन पता क्या करवाता है इससे, पूड़ा उठाता है, ये पूड़ा काटता है और ये ना थोड़ा ऊपर ऊपर रखता रहता है। ये देखिए नीचे से वंशु आ रहा है और चेतन जो है वो घास काट रहा है। तो मुझे भी इनके पास ही जाना है। और ये जो बड़ा सा पेड़ है ना, इससे मैंने पत्तियाँ निकालनी है हरी। देखिए ये देखिए यहाँ पे ना इसके अंदर बिल में ना एक क्या बोलते हैं उसको, हम अपनी भाषा में गो बोलते हैं, आप लोग पता नहीं क्या बोलते होंगे। तो ये देखिए दोनों माँ बेटा इकट्ठे हो गए। ये वंशु और चेतन के साथ आया है, ये मेरे साथ आई है। पता नहीं क्या ड्रामे हैं इन बिल्लों के। ये देखिए। और मैं अब तो मैं पहुंच ही गई अपने बच्चों के पास। और मेरे बच्चों ने ना देखिए चेतन ने अपने लायक जो है घास काट दिया। कितने पुड़े हो चेतन? सतारह पुड़े हो गए। काफी है बच्चा वे, बस ये नहीं बाट नहीं रहन दे वे, वही गाय वे इसके। ये तिया तो अपनी गड्डी लगा माँ, ये छिलनी दे खेती। और देखिए इसने ना यहाँ नहीं, यहाँ नीचे से मैंने यहाँ को ढूंढा। मेरे को वंशु पता क्या बोल रहा, बोलते हैं आप जो है तो बहुत लेट हो गए और आपने यहीं रहना। बोले आज आपने नहीं जाना घर। मैंने नहीं जाना घर वंशु, क्यों? स्वेटर कहाँ खोला हुआ? और इन्होंने ना देखिए वंशु ने अपना टोपा यहाँ खोला है, चेतन ने अपना स्वेटर यहाँ खोला है और कुछ एक चीज़ें इन्होंने यहाँ खोली है ऊपर। इनको गर्मी लगी। काम करते करते सच में अगर काम करना हो ना तो ठंड का एहसास नहीं होता है। गुम्बर लगे हुए। ये देखिए ये मेरे दोनों बच्चे और ये अपनी नानी का छोटू सा फ़ोन लेकर के आया है। सिंपल फ़ोन है, सात आठ सौ रुपये का जो फ़ोन होता है भाई, सुनने और करने के लिए चाहिए फ़ोन है ना। हमारी तरह थोड़ी ना, हमारी तरह थोड़ी है महंगे महंगे फ़ोन रखने। और घासनी का तो कर दिया इन्होंने भाई कबाड़ा। ये देखिए कैसा घास काट, ये क्या कर रहा था ये देखो भाई, इसने ना झाड़ियों के बीच में से बिल्कुल घास नहीं निकाला है यार। चेतन ऐसे थोड़ी करते हैं यार। तो।